Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का ये सेशन उन सभी एस्पिरेंट के लिए है जो चाहे RIMC का जून अटेम्प्ट दे रहे हों 2024 में। हालांकि इनके लिए बाद में और अपडेटेड सेशंस मैं लाता रहूँगा। अभी मेन फोकस करते हैं राष्ट्रीय military school जो कि सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर 2023 के दिन है, और ऑल इंडिया sainik school जो आप सभी जानते हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 के दिन होने वाला है। तो आप सभी ने प्रीवियस पेपर अगर देखा हो तो जनरल नॉलेज में इन लोगों का एक ट्रेंड रहा है कि रीसेंट टाइम पे जो पर्सन बहुत ज़्यादा चर्चा में है, स्पेशली गवर्नमेंट रिलेटेड, उनको आपके एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो आज के इस सेशन में मैं उन्हीं सबको कवर अप करने वाला हूं और ऐसे ही रेगुलर सेशंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूं। इन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। एंड अगर आप हमारे साथ जुड़कर live classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इंडिया के हाईएस्ट पोस्ट की, जो है यहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो प्रेजेंटली अगर मैं बात करूँ, हमारी प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू जी। ये फिफ्टींथ प्रेसिडेंट के रूप में काम कर रही हैं। एंड आपको ये याद रखना है, she is the first person जो ट्राइबल कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं। तो फर्स्ट ट्राइबल कम्युनिटी से इंडिया के प्रेसिडेंट कौन बनी है? द्रौपदी मुर्मू। सेकेंडली आपको ये भी पता होना चाहिए, she is the second women president of India. इनके पहले सिर्फ एक ही वुमेन प्रेसिडेंट थी जो थी प्रतिभा पाटिल जी, उनके बाद ये सेकेंड वुमेन प्रेसिडेंट बनी है। और इतना ही नहीं, she is the youngest president, India में अभी तक की सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट है ये। और इतना ही नहीं, ये फर्स्ट इंडियन प्रेसिडेंट है जिनका बर्थ इंडिपेंडेंस के बाद हुआ है। ठीक है, आज़ादी के बाद इनका बर्थ यहाँ पे हुआ है। तो ये याद रखेंगे आप प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में। नेक्स्ट थिंग आपको पता होना चाहिए, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी यहाँ पे वर्क करते हैं, जो है जगदीप धनखड़ जी। तो प्रेसिडेंट कौन है? Shrimati Draupadi Murmu. And vice president कौन है? श्री जगदीप धनखड़ जी। नेक्स्ट थिंग बात करूंगा हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के बारे में। तो देखिए, नरेंद्र दामोदर दास मोदी, जिन्हें आप पीएम मोदी के रूप में भी जानते हैं, ये हमारे फोर्टीन्थ प्राइम मिनिस्टर हैं और ये मई 2014 से इंडिया के प्राइम मिनिस्टर के रूप में फंक्शन कर रहे हैं। इससे पहले ये इंडियन स्टेट गुजरात के चीफ मिनिस्टर या सीएम के रूप में काम कर चुके हैं। फ्रॉम 2001 टू 2014 तक इन्होंने सीएम के रूप में काम किया हुआ है। और आप सभी जानते हैं प्राइम मिनिस्टर जो है वो लोकसभा के अंदर जो मेजॉरिटी पावर वाली पार्टी होती है उसके लीडर होते हैं, मतलब ये भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। तो कहाँ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है? इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है वाराणसी, इंडिया में वाराणसी से ये इलेक्ट होकर आए हैं। एंड ये याद रखेंगे, he is the longest serving prime minister outside Indian National Congress. Congress party के अलावा जो भी प्राइम मिनिस्टर बने हैं उनमें सबसे ज़्यादा समय तक प्राइम मिनिस्टर बनने वाले प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी। तो ये आपको याद ही होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ता हूँ, यहाँ पे ओम बिरला जी जो हैं वो सेवनटीन्थ और करंट स्पीकर हैं लोकसभा के। कब से? 2019 से। आप सभी को पता है कि इंडियन पार्लियामेंट के जो विंग्स हैं लोकसभा एंड राज्यसभा, तो लोकसभा को आप क्या कहते हैं ये कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बार आया है। सेम एज राज्यसभा को क्या कहा जाता है वो भी आप कमेंट करके बताइएगा। तो लोकसभा के चेयरपर्सन स्पीकर के रूप में ये काम करते हैं, तो वैसे इनके चेयरपर्सन को स्पीकर कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। तो प्रेजेंटली लोकसभा के स्पीकर कौन है? ओम बिरला जी हैं। एंड ये राजस्थान के कोटा बूंदी कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन जीतकर आते हैं। इतना ही नहीं, जो हमारी राज्यसभा है, राज्यसभा के जो चेयरपर्सन हैं वो जगदीप धनखड़ जी हैं। देखो याद रखना, राज्यसभा के हेड को चेयरमैन बोलते हैं, जबकि लोकसभा के हेड को स्पीकर बोला जाता है। दूसरी चीज, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार आया है कि वाइस प्रेसिडेंट कौन होता है, तो vice president is the ex officio chairperson of Rajya Sabha. मतलब जो भी बंदा वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा वो ही राज्यसभा का चेयरमैन हो जाएगा ऑटोमेटिक। यहाँ पे ये रूल किया हुआ है, तो ये भी आपके एग्जाम में कई बार आया है, इसे भी आप याद रखेंगे। एंड सेकेंडली आप ये याद रखेंगे कि ये जो वीडियो है ये फोर्टीन्थ ट्वेल्थ 2023 के दिन अपलोड किया जा रहा है, और ये जितनी भी चीज़ें आज आप पढ़ रहे हो ये Current Affairs का मैटर है, और टाइम टू टाइम ये क्या होते रहते हैं, अपडेट होते रहते हैं। तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा, चैनल पे आप रेगुलर बने रहें ताकि हम लोग जो Current Affairs अपलोड करते हैं आप उन Current Affairs को रेगुलर बेसिस पर देखें और इन्हें अपडेट करते रहें, क्योंकि टाइमली ये सारे चेंज होते रहते हैं, तो उस अकॉर्डिंग आप अपडेट करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। नेक्स्ट इसके आगे बढ़ता हूँ, हमारे आर्मी से रिलेटेड बात कर लेंगे। तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जिसे कि शॉर्ट में सी डी एस कहा जाता है, अब सी डी एस प्रेजेंटली कौन है? जनरल अनिल चौहान जी को इंडिया का चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यहाँ पे बनाया गया है। आप सभी ने एक नाम सुना होगा जो इंडिया के फर्स्ट सी डी एस थे, जनरल बिपिन रावत जी। तो बिपिन रावत इंडिया के फर्स्ट सी डी एस थे और अभी प्रेजेंट के जो सी डी एस हैं वो जनरल अनिल चौहान जी हैं। इसके बाद अगर हम बात करें chief of army staff, army के जो चीफ कौन है, तो आपका आंसर होगा जनरल मनोज पांडे यहाँ पे आर्मी के चीफ के रूप में फंक्शन कर रहे हैं। ऐसे ही चीफ ऑफ एयर स्टाफ के रूप में air chief marshal V R Chaudhari जो हैं वो यहाँ पे इंडिया के प्रेजेंट एयर चीफ स्टाफ के रूप में काम कर रहे हैं। ऐसे ही इंडिया में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के रूप में एडमिरल आर हरि कुमार जो हैं वो फंक्शन कर रहे हैं। और चूंकि आप लोग डिफेंस रिलेटेड एग्जाम्स दे रहे हैं तो डिफेंस के विंग्स के जो हायर ऑफिसर्स हैं उनके बारे में आपको डेफिनेटली पता होना भी चाहिए, तो इसे आप इजीली याद रखेंगे, आपको डेफिनेटली ये एग्जाम में हेल्प करने वाला है। सो, अभी तक अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो आई होप आप सभी को सेशन इजीली समझ में आ रहा है। ऐसे ही रेगुलर सेशंस मैं आपके लिए अपलोड करता हूं, उन्हें देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। और अगर आप हमारे साथ live classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, बात करूंगा कैबिनेट मिनिस्टर्स की, जो कि बेसिकली क्या होता है, इंडिया में बहुत सारे जो पोस्ट है उन पे ये कैबिनेट मिनिस्टर्स फंक्शन करते हैं। जैसे उनमें से एक आपके लिए इंपॉर्टेंट है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, यानी कि डिफेंस मिनिस्टर कौन है, तो डिफेंस मिनिस्टर हैं श्री राजनाथ सिंह जी। ठीक है, राजनाथ सिंह जी कौन है, डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैं। ऐसे ही अगर हम बात करें मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स, यानी कि जो इंडिया में रिलेटेड सारे वर्क्स को संभालने वाले हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के हेड कौन है, श्री अमित शाह जी हैं। ऐसे ही इंडिया में रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे, मतलब रोड से रिलेटेड ट्रांसपोर्टेशन, हाईवे से रिलेटेड अगर कोई काम करेंगे तो वो प्रेजेंटली कौन कर रहे हैं, श्री नितिन गडकरी जी ये फंक्शन कर रहे हैं। ऐसे ही मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, यानी कि इंडिया के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है, तो श्रीमती निर्मला सीतारमन जी हैं। ठीक है, निर्मला सीतारमन जी हैं। ऐसे ही आपको याद रखना है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, यानी कि जो इंटरनेशनल रिलेशंस होंगे हमारे किन देशों के साथ कैसे होंगे, उसको डिसाइड करने वाले हैं सुब्रमण्यम जयशंकर। तो एस जयशंकर इनको शॉर्ट में बोला जाता है। ऐसे ही ट्राइबल अफेयर्स, एग्रीकल्चर और फार्मर वेलफेयर के लिए काम कौन कर रहे हैं, श्री अर्जुन मुंडा जी कर रहे हैं। Commerce, industry, consumer, food etcetera, ministry of textile related काम कौन कर रहे हैं, श्री पीयूष गोयल जी कर रहे हैं। श्रीमती स्मृति ईरानी जो हैं वो ministry of women and child development and minority affairs के रूप में यहाँ पे फंक्शन कर रही हैं। अब अगर आपके एग्जाम रिलेटेड बात करूं तो राजनाथ सिंह जी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, अमित शाह जी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, एस जयशंकर मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, निर्मला सीतारमन जी भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाते हैं। बाकियों को भी एक बार आप जरूर पढ़ लीजिएगा ताकि अगर हो तो आप आंसर कर सकें।
ऐसे ही बात करूंगा श्री धर्मेंद्र प्रधान जी की, ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड है, तो आपके एजुकेशन रिलेटेड जितने भी काम होंगे वो कौन करेंगे? श्री धर्मेंद्र प्रधान जी करेंगे। ऐसे ही मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स कौन है? श्री प्रहलाद जोशी जी हैं, इनको याद रखेंगे। आपने कई बार Current Affairs में ministry of port, shipping, waterway and AYUSH के रूप में पढ़ा हुआ है श्री सर्बानंद सोनोवाल जी के बारे में। ऐसे ही मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज और रूरल डेवलपमेंट का काम कौन कर रहे हैं? श्री गिरिराज सिंह यहाँ पे कर रहे हैं। रेलवे के, ठीक है, ministry of railway, communication, electronics and IT कौन है? श्री अश्विनी वैष्णव जी हैं। तो यहाँ पे इन सभी को आप आसानी से याद रखेंगे और बाकियों को भी एक बार पढ़ते जाएंगे। यहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम अकॉर्डिंग हाईलाइट करता चल रहा हूँ। ऐसे ही फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के लिए श्री पशुपति कुमार पारस जी हैं। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस में किरण रिजिजू हैं। ऐसे ही पेट्रोलियम नेचुरल गैस में हरदीप सिंह पुरी हैं। एनवायरनमेंट फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज के लिए भूपेंद्र यादव जी हैं। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति याद रखेंगे गजेंद्र सिंह शेखावत जी हैं। Ministry of power new and renewable energy में राजकुमार सिंह जी हैं। Ministry of health and family welfare याद रखेंगे श्री मनसुख मंडाविया जी हैं। कोविड टाइम पे इन्होंने बहुत अच्छा मैनेजमेंट किया था और एग्जाम में इन पे क्वेश्चन पूछे भी गए थे। तो यहाँ पे मेन मेन आपको हाईलाइट कर दिया है मैंने। ऐसे ही अगर हम बात करें तो फिशरीज वगैरह से रिलेटेड श्री परसोत्तम रूपाला जी हैं। कल्चर टूरिज्म से रिलेटेड जी किशन रेड्डी जी हैं। ऐसे ही अनुराग ठाकुर जी कई बार एग्जाम में आए हुए हैं। Ministry of information and broadcasting और यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स से रिलेटेड इनका यहाँ पे फंक्शन है। ऐसे ही ministry of science and technology Jitendra Singh है। Ministry of law and justice याद रखना श्री अर्जुन राम मेघवाल जी हैं। ऐसे ही स्टैटिस्टिक्स और प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन के लिए श्री राव इंद्रजीत सिंह जी यहाँ पे फंक्शन कर रहे हैं। तो एग्जाम में एटलीस्ट जितनों पे मैंने स्टार मार्क किया है उनको तो आप याद करके ही जाएंगे, आपको डेफिनेटली यहाँ पे हेल्प होने वाली है। तो ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को डेफिनेटली एग्जाम में हेल्प करने वाला है। और ऐसे ही रेगुलर सेशंस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। और अपकमिंग वीडियोस के लिंक के लिए आप बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। इन सभी प्लेटफॉर्म के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं जहां पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड अगर आप हमारे साथ जुड़कर RIMC, RMS, Sainik School, Navodaya Vidyalaya के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो नंबर आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं, 7737653468 पर आप डिटेल्स ले सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।